Badaun से इस वक्त की बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां shamsi masjid में नीलकंठ महादेव मंदिर होने का दावा किया गया है। आपको बता दें कि अखिल भारत हिंदू महासभा की ओर से ये दावा किया गया है। साथ ही इस मामले की आज सिविल कोर्ट में सुनवाई होनी है, जहां हिंदू महासभा की ओर से 18 अधिवक्ताओं के वकालतनामे लगे हैं। साथ ही intjamiya committee के 3 वकील भी अपना पक्ष रखेंगे। इस मामले पर हमें ज्यादा जानकारी देने के लिए बदायूं से संवाददाता रिंकू शर्मा जुड़ गए हैं। जी बताइए कि क्या कुछ निकलकर सामने आ रहा है।
मैं आपको बताना चाहूँगा, बदायूं में जामा मस्जिद शमसी में नीलकंठ महादेव मंदिर है या नहीं, इसको लेकर आज यानी 15 सितंबर को मस्जिद की intjamiya committee अपना पक्ष रखेगी। जहां एक और हिंदू महासभा की ओर से 18 अधिवक्ताओं के वकालतनामे लगे हैं, वहीं intjamiya committee के 3 वकील अपना पक्ष लेकर अदालत में खड़े होंगे। आपको बताना चाहूँगा, शहर के मोहल्ला मौलवी टोला सोता स्थित जामा मस्जिद में नीलकंठ महादेव का मंदिर होने का दावा पिछले दिनों किया गया था। अखिल भारत हिंदू महासभा के मुकेश पटेल समेत कुछ अधिवक्ता इसको लेकर सामने आ गए हैं। सिविल कोर्ट ने intjamiya committee को नोटिस जारी कर 15 सितंबर यानी आज मामले में सुनवाई की तारीख दी है। वहीं आपको बताना चाहूँगा, मुस्लिम पक्ष ने जो इतिहास खंगाला है, वहीं हिंदू महासभा की ओर से कुछ सरकारी किताबों समेत इतिहास को आधार बनाते हुए अपना दावा पेश किया गया था। इस आपको बता दें, इधर मुस्लिम पक्ष ने अपने स्तर से इतिहास खंगालना शुरू कर दिया है ताकि यह साबित किया जा सके कि वहाँ मस्जिद काफ़ी प्राचीन है। आपको बता दूं, इस मामले में हिंदू महासभा की ओर से अखिल भारत हिंदू महासभा के प्रदेश संयोजक मुकेश पटेल जो हैं वादी हैं, जबकि उनके साथ अधिवक्ता विवेक रेंडर, अरविंद परमार, ज्ञानेंद्र प्रकाश, डॉक्टर अनुराग शर्मा, उमेश शर्मा, वेद प्रकाश साहू, अर्पित श्रीवास्तव आदि लोग शामिल हैं। जबकि intjamiya committee की ओर से फिलहाल अधिवक्ता अनवर आलम, असरार अहमद सिद्दीकी और मोहम्मद जमील हैं। देखने वाली बात है किसका पक्ष मजबूत है, यह अदालत के फैसले पर निर्भर करता है। जी।